ठीक लग रहे हैं। आपको ये नंबर्स कैसे लगे और ये कितना बड़ा रोल अपना सकते हैं इस समय?
देखिए डिम्पी, कोटक के नतीजों के बाद एक बात तो जाहिर हो गई कि कोटक के अंदर डाउनसाइड अब ज़्यादा नहीं रहेगी और जो आरबीआई के इम्पैक्ट के बाद जो इसके अंदर सेलिंग आई थी वो सेंटिमेंट ज़्यादा था, <clears throat> वो इम्पैक्ट कम था। इम्पैक्ट जो आएगा वो तीन चार सौ से करोड़ का ज़्यादा नहीं आएगा। कोटक के बैलेंस शीट में उसका जो असर आएगा दो ढाई परसेंट से ऊपर नहीं आएगा, मगर स्टॉक को काफ़ी गिरावट पड़ी है। देखिए, हर स्टॉक का एक समय होता है जहाँ पर उसके अंदर री रेटिंग होती है, वहाँ पर डी रेटिंग होती है। कोटक के स्टॉक में इस समय डी रेटिंग हो रही है। कई कारण है। चेंज ऑफ लीडरशिप जिसमें मार्केट को भी कंफर्ट नहीं आया है, चेंज ऑफ लीडरशिप के नीचे भी कोटक की एक बड़ी एग्जिट मनियन साहब की, क्यों एग्जिट उन्होंने करा वह मार्केट जानना चाहेगा। फिर हम बात करते हैं आरबीआई। आरबीआई के अंदर भाई इतना बड़ा डिजिटल इंजन है, इतनी बड़ी डिजिटल प्रोग्रेस है उनकी। कोटक ने हमेशा कहा है कि हमारा डिजिटल एक्सपेंशन एक बेस्ट इन द इंडस्ट्री है, तो ऐसा क्या उन्होंने करा कि जिसकी वजह से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक रेड फ्लैग लगा दिया है। तो इन फैक्टर्स को लेकर के कोटक के अंदर अभी जो अंडर परफॉर्मेंस है वह रहेगा, मगर जो गिरावट है मुझे लगता है वह भी कम है बिकॉज स्टॉक सस्ता हो चुका है। तो मुझे लगता है कि Kotak Mahindra Bank perhaps could get into time wise consolidation and also price wise consolidation. या तो मार्केट दो नतीजों का वेट करेगा या फिर मार्केट के अंदर कोई अगर लिक्विडिटी इवेंट होता है तो उस समय कोटक आउट परफॉर्म करेगा। तो मुझे लगता है कि Kotak now at best could be market market performer rather than market under performer, मगर आउट परफॉर्मर बनने में कोटक को अभी समय है।
ठीक है, आउट परफॉर्मर बनने में कोटक को समय है, लेकिन Nikunj sir good morning. Titan की अगर बात करें तो ये पूरा साल अभी तक का जो समय बीता है करीब करीब चार महीने के आसपास का एक रेंज में शेयर रहा है। नंबर थोड़े से कमजोर आए हैं स्ट्रीट के एक्सपेक्टेशन से। Titan को आप किस तरह से देख रहे हैं सर, क्या चिंतित होने की जरूरत है Titan के निवेशकों को?
<clears throat> वो आपके टाइम फ्रेम पे निर्भर करता है अभिषेक। अगर आप एक टर्मिनल वैल्यू स्टॉक की देखते हैं, आपने मल्टी ईयर मल्टी क्वार्टर का व्यू अगर बना रखा है तो Titan के अंदर कुछ ना करें। अगर आप दो हज़ार अट्ठाईस, तीस, इकतीस, बत्तीस की बात कर रहे हैं तो Titan को संभाल कर रखें। मगर आप Titan में एक नियर टर्म व्यू बनाना चाहते हैं जो कि दो क्वार्टर का है, तो मुझे लगता है Titan अंडर परफॉर्म करेगा। इसलिए अंडर परफॉर्म करेगा बिकॉज नतीजे दमदार नहीं थे, वैल्यूएशंस महंगे हैं, कंपटीशन बढ़ चुका है और अब एक निवेशक के पास कई कंपनीज हैं जिसके अंदर आप निवेश कर सकते हैं जो कि अच्छी कंपनीज हैं ज्वेलरी बिजनेस के अंदर। एक ज़माना था Titan was the only large go to player in the jewellery industry और इसका प्रीमियम और बढ़ गया था वो पीसी ज्वेलर के एपिसोड के बाद, मगर अब ऐसा नहीं है। तीन या चार बड़ी कंपनियां लिस्ट हो चुकी हैं और ज्वेलरी सेगमेंट में जो Titan कर रहा है उन कंपनीज की भी नतीजे अच्छे आ रहे हैं। मगर Titan जो एक प्ले है वह प्ले ज्वेलरी प्लस, जैसा कि आईवेयर, वॉचेस, उनके अंदर Titan छोटे छोटे बिजनेस क्रिएट कर रहा है, मगर उसमें समय लगेगा। कैरेट लेन कितना बड़ा हो चुका है, मगर वह Titan में एफ वाई ट्वेंटी सिक्स और एफ वाई ट्वेंटी सेवन में और देखने को मिलेगा क्योंकि शेयर महंगा है। पिछले एक साल में निफ्टी बाईस परसेंट ऊपर है, Titan डायरेक्टर साहब स्टॉक फायर करे शायद पैंतीस परसेंट ऊपर है। तो इसने आउट परफॉर्म करा है। कंज्यूमर सेगमेंट में या कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी सेगमेंट का एक आउट परफॉर्मर रहा है। तो मुझे लगता है इस आउट परफॉर्मेंस के बाद Titan के अंदर नियर टर्म के अंदर थोड़ा सा इस समय अंडर परफॉर्मेंस आ सकता है।